तो जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, आप देख रहे हैं LIVE BHARAT, मैं हूं आपका दोस्त सफर शुक्ला। आज हम पहुंचे ITI कॉलेज और सबसे बड़ी बात है कि आज सरस्वती कालेज और गुरु नानक देव सेवा सोसाइटी की तरफ से आज एक नया प्रोग्राम लेकर आए हैं और ये प्रोग्राम है ज़िंदगी का सांसों को उखड़ते हुए सांसों को सांसों देने का और पेड़ पौधे लगाने का। तो आज त्रिवेणी के नाम से श्रृंखला शुरू की है और ये बहुत अच्छी बात है। सरस्वती कालेज और गुरु नानक देव सेवा सोसाइटी की तरफ से यहाँ पर आज ITI कॉलेज में ITI के स्टाफ है, प्रिंसिपल है और बाकी स्टाफ यहाँ पर मौजूद है। तो यहाँ पर पेड़ लगाए गए, त्रिवेणी नाम दिया गया है। तो त्रिवेणी का राज क्या है ये भी हम जानेंगे और जानेंगे कि बच्चों में पेड़ लगाने की जो ललक है और जो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर बच्चे भी आए, स्टूडेंट भी आए हैं। परिवार को जन्मदिन क्या पेड़ लगाकर नहीं मनाना चाहिए? इतने सरकारी संस्थान हैं, लेकिन आज ये ITI संस्थान में आज यहाँ यहाँ पे पहुँचे हैं कांग्रेसी नेता और विराट देवगन जी। आज आपका त्रिवेणी है क्या और ये जो सोसाइटी है इसका क्या काम है? आज ITI में आपने त्रिवेणी नाम क्यों दिया, कौन कौन से पौधे लगा रहे हैं आप?
देखो जी, आज Saraswati College अमृतसर और गुरु नानक सेवा सोसाइटी और इनके माध्यम से हमने एक नई मुहिम ITI रंजीत एवेन्यू ब्रांच में प्रिंसिपल गुरबख्श सिंह जी की अध्यक्षता में हमने आज यहाँ पे कार्यक्रम रखा है। अगर हम त्रिवेणी की बात करें, ये मुहिम देखो तीन पौधों को मिला के त्रिवेणी बनती है, पीपल, बड़ और नीम का वृक्ष। ये तीनों ही ऐसे वृक्ष हैं। पीपल का वृक्ष तो एक ऐसा, अगर सनातन धर्म की बात करें तो हिंदू धर्म में एक अपना हम पूजा करते हैं इसकी। हर मंदिर में अगर जाकर देखें तो पीपल का पेड़ ज़रूर होता है, तो उसको भगवान का दर्जा दिया गया है क्योंकि ये 24 घंटे ऑक्सीजन देता है। हमारे ऋषि मुनि पुराने समय में, अगर हम पुराने समय की बात करें या गुरु नानक देव जी की बात करें, गुरु जम्बेश्वर जी महाराज की बात करें, जो एनवायरनमेंट को, जो आज की डेट में हमें एनवायरनमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स आ रही हैं, वो उन्होंने वर्षों पहले 500-700 या ऋषि मुनियों ने हज़ारों साल पहले ये बता दिया था कि आने वाले समय में ये प्रॉब्लम्स हमारे आने वाली जनरेशन्स को आने वाली हैं, जो हम आज देख रहे हैं। 90% जो प्रॉब्लम्स हैं पिछले 3-4 सालों में जो आई हैं, प्राकृतिक आपदाएं आई हैं, ग्लोबल वार्मिंग को लेके महामारी आई है, ये कहीं ना कहीं मैं समझता हूँ इंडस्ट्रियलाइजेशन के कारण जगह जगह टाइल्स लगाई जा रही हैं, धरती बच नहीं रही और ज़मीन का जो पानी, वर्षा का पानी जो ज़मीन में जाना चाहिए नेचुरल बन के जो बाहर निकलता है वो नहीं हो रहा अपना काफ़ी देर से, और उनके कारण बहुत सारी महामारियाँ फैल रही हैं, प्राकृतिक आपदाएँ आ रही हैं। अगर हम आने वाली जनरेशन्स को सेव करना चाहते हैं, कुछ दे के जाना चाहते हैं, तो हम उस उस चीज़ को ध्यान में रखते हुए हमने एक त्रिवेणी मुहिम का आज शुरुआत की है।
स्टार्टिंग हम स्टार्टिंग के ऊपर हम शुरुआत में सौ जो अदारे हैं, सरकारी या गैर सरकारी अदारे हैं, उनमें हम इन तीन पौधों को लगाएंगे, जो जो हमें परमिशन देंगे। We are highly thankful to ITI के प्रिंसिपल यहाँ पर रंजीत एवेन्यू में जो है सरदार गुरबख्श सिंह की, उन्होंने शुरुआत आज अपने कैंपस से की है। और जितने जितने अदारे, चाहे कोई मंदिर है, चाहे गुरुद्वारा है, चाहे स्कूल है, चाहे कोई कॉलेज है, चाहे कोई अस्पताल है, कोई भी अगर सरकारी या गैर सरकारी अदारा है जो हमें बोलेगा, हम अपने कॉलेज की मैनेजमेंट और सारे जो साथी हमारे जुड़े हैं गुरु नानक सेवा सोसाइटी के साथ, इंस्पेक्टर संजीव कुमार हैं, रजनीश जी हैं, अश्विनी शर्मा जी हैं, सारे सोसाइटी मेंबर्स हम अमृतसर में इस मुहिम का की शुरुआत आज की है। और हम ये चाहते हैं कि हम आने वाले समय में अपनी जनरेशन्स को त्रिवेणी के माध्यम से एक कुछ दे के जाएँ, ताकि हमारी आने वाली जनरेशन सेव हो सके, स्वस्थ हो सके।
बहुत बड़ी बात की है। तो धूप ज़्यादा है, हम छाँव में चलते हैं और इंस्पेक्टर से भी बात करेंगे और बात करेंगे पौधों लगाने की। तो आज आज यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आज यहाँ पर ये ITI कॉलेज है और ITI कॉलेज में आज यहाँ पर यहाँ पर पौधे लगाए जा रहे हैं। तो इंस्पेक्टर साहब, किसी ज़माने में आपको सिंघम कहते हैं, आप अपने चर्चाओं में आज रहते हैं, तो ये आज गुरु नानक देव जी सोसाइटी से जुड़कर आज ये जो आपने पेड़ पौधे लगाए हैं, क्या कहना चाहेंगे, लोगों को क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं सबसे पहले श्री विराटगंज जी का और श्री गुरु नानक मिशन सोसाइटी का principal sir ITI Ranjit avenue का तहे दिल से धन्यवाद करता हूँ, जिन्होंने आज ये त्रिवेणी का आरंभ करवाया है। देखिए, वातावरण दिन ब दिन बिगड़ता जा रहा है। आप रोज़ नेट पे देखते हैं, News में सुनते हैं, आपके माध्यम से सुनाई जाती हैं कि ऑक्सीजन की कमी हो रही है, पोल्यूशन बढ़ रहा है। पोल्यूशन कब कम होगा? जब हम पौधे लगाएंगे, क्योंकि जो ये पीपल का वृक्ष है ये दिन और रात ऑक्सीजन देता है। यदि हमारी ये ऑक्सीजन कम ना होती तो जो कोविड की प्रॉब्लम है लोगों को पिछले दिन ही ऑक्सीजन की प्रॉब्लम आई वो ना आती। इसलिए हमें सबको चाहिए, जैसे विराट जी ने बच्चों को शिक्षा दे रहे हैं तो एक नए पौधे पैदा कर रहे हैं स्टडी में कि जाके ये देश का भला कर सकें। उसी तरह इन्होंने आज एक बहुत बड़ा काम किया है गुरु नानक मिशन सोसाइटी को लेके कि पौधे लगाने का काम किया है। हम अप, अपनी तरफ से श्री विराट देवगन जी और श्री गुरु नानक देव मिशन सोसाइटी को वचन देते हैं, ये कहीं भी ये काम करें, हम इनके साथ हैं। हमारा तन मन धन से किसी भी तरह से कोई सहयोग मांगेंगे हम देने के लिए तैयार हैं। ये हम इनके लिए नहीं कर रहे, ये संसार के लिए कर रहे हैं, वातावरण के लिए कर रहे हैं। यदि वातावरण शुद्ध होगा हम भी हेल्दी रहेंगे। हमारे बीमार होने का कारण वातावरण शुद्ध नहीं है, तो ऑक्सीजन पूरी होगी, हम फिट रहेंगे, हम सब बीमार नहीं होंगे। इसलिए मैं सबका धन्यवाद करता हूँ, आपका भी थैंक यू.
बहुत बड़ी बात है। कानून की किताबों और कानून और जुर्म के बीच में आज उन्होंने जो बात की है, समाज सेवा से जुड़ी बात है, जन जन से जुड़ी बात है। और हमारे साथ ITI कॉलेज के यहाँ के प्रिंसिपल हैं, तो गुरु की बख्श हुई कि आज गुरु नानक देव सोसाइटी, सेवा सोसाइटी और Saraswati College के साथ मिलकर आपने ऑक्सीजन के लिए, ज़िंदगी बचाने के लिए पेड़ लगाया।
ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਲੱਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਵਿਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਨੂੰ ਆਕਸੀਜਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆ ਉਹ ਮੁੱਲ ਦਾ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵਧੀਆ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਜਿਹੜੇ ਰੁੱਖ ਲਗਾਉਣੇ ਬਣਦੇ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਸਾਥੋਂ ਮੈਕਸੀਮਮ ਜਿਹੜੀ ਆ ਆਕਸੀਜਨ ਮਿਲੇ। ਅੱਜ ਉਹੀ ਕੰਮ ਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਵਿਹੜੇ 'ਚ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜਿਹੜੀ ਸੁਸਾਇਟੀ ਵੱਲੋਂ ਲਾਏ ਆ। ਮੇਰਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਇਹਨਾਂ ਦਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆ ਕੇ ਸਾਡੇ ਦਰਖਤ।
बहुत बड़ी बात है, ITI कॉलेज के हैं, प्रिंसिपल हैं और सरदार गुरबख्श सिंह हैं, उन्होंने हमसे बात की और वो हमारे साथ हैं, समाज सेवक हैं। और ये बताइएगा कि पेड़ लगाओ ज़िंदगी बचाओ और त्रिवेणी की शुरुआत तीस जून को लेकर और गुरु नानक देव सोसाइटी और सरस्वती कॉलेज के साथ मिलकर इस यहाँ पर पुलिस भी है, पुलिस के अधिकारी भी हैं, समाज सेवा भी है, अलग अलग मतलब हर मजहब के लोग हैं यहाँ पे और पेड़ लगा रहे हैं ज़िंदगी बचाने के लिए। क्या कहना चाहेंगे और क्या संदेश है आपका?
सफ़र जी, सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करता हूँ LIVE BHARAT का और सफ़र जी की टीम का। और जो आपने बात की है कि यहाँ हर धर्म, वर्ग और हर डिपार्टमेंट से जो बंदे आए हैं ये पेड़ लगाने के लिए, तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पंजाब में एक कहावत है ਕਿ ਇੱਕ ਰੁੱਖ ਤੇ ਸੌ ਸੁੱਖ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਰੁੱਖ ਨੇ ਇਹ ਇਕੱਲੇ ਆਕਸੀਜਨ ਦੇਣ ਦਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਐਜ਼ ਏ ਟੀਚਰ ਅਸੀਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਰੁੱਖ ਨੇ ਉਹ ਆਕਸੀਜਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਕੁਝ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਆਕਸੀਜਨ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ, ਰੁੱਖਾਂ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਭੂਮਿਕਾ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਜਿੱਥੇ ਤੇ ਆਕਸੀਜਨ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ ਨਾਲ ਛਾਂ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਹੜ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਰੋਕਣ 'ਚ ਸਹਾਇਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਸ਼ੋਰ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਨੂੰ ਰੋਕਦੇ ਨੇ। ਬਹੁਤ ਸਾਰਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਦੂਸ਼ਣ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰਨ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਰੋਲ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੁੱਖਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਸੌ ਸੁੱਖ ਨੇ ਇਹਦੇ। ਇਹ ਧੁੱਪੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਚੱਲਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛਾਂ ਦਿੰਦੇ ਆ, ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਫਲ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਮ੍ਰਿਤੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੱਟ ਦਿੱਤਾ ਜਾਂਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਸੌ ਸਾਲ ਤੱਕ ਜੀਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ। ਇਹਦਾ ਫਰਨੀਚਰ ਬਣਦਾ ਹੈ, ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਇਮਾਰਤਾਂ ਬਣਦੀਆਂ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਪੌਦੇ ਮਰ ਕੇ ਵੀ ਜੀਵਿਤ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਨਸਾਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਔਰ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਮਹੱਤਵਪੂਰਨ ਭੂਮਿਕਾ ਆ। ਅੱਜ ਦਾ ਇਨਸਾਨ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਰਿਹਾ। ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਰੁੱਖ ਕੱਟਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਕੋਵਿਡ ਤੋਂ ਵੀ ਭਿਅੰਕਰ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਜੂਝਣਾ ਪੈ ਸਕਦਾ। ਹੜ੍ਹਾਂ ਦੇ ਆਉਣ ਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਰੁੱਖਾਂ ਦੀ ਕਟਾਈ ਆ। ਔਰ ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਜਿਹੜੀ ਪਿਛਲੀ ਆਪਦਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖੀ ਸੀ ਉੱਤਰਾਖੰਡ ਦੇਵ ਭੂਮੀ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਉਹਦਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਇਹੀ ਸੀ ਕਿ ਉੱਥੇ ਰੁੱਖਾਂ ਤੇ ਜੰਗਲਾਂ ਨੂੰ ਕੱਟ ਕੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦ ਬਣਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਆਊਟ ਆਫ ਕੰਟਰੋਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਆਪਦਾਵਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ। ਔਰ ਸਾਡੀ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਤ੍ਰਿਵੇਣੀ ਪੌਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਦੇ ਦੁਆਰਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਟੀਮ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਨੂੰ ਪ੍ਰੇਰਿਤ ਕਰੀਏ ਕਿ ਉਹ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਰੁੱਖ ਲਗਾਉਣ ਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼, ਧਰਤੀ ਤੇ ਸਮਾਜ ਨੂੰ ਬਚਾ ਸਕੀਏ। ਧੰਨਵਾਦ।
तो ये है त्रिवेणी की टीम के साथ जुड़े लोग।
और देख सकते हैं पौधे को ज़मीन मिल गई है और ये ज़मीन पौधा बड़ा होगा और इसकी परवरिश अगर हुई तो एक दिन ये वट वृक्ष बनेगा। तो हम ITI कॉलेज में पहुँचे थे और बात है पर्यावरण की, शहर के और देश की पर्यावरण की। तो कुल मिला के देश में आपातकालीन जैसे स्थिति पहुँच गई है, कोरोना जैसे संकट काल में ऑक्सीजन की दिक्कत हो गई, हम ऑक्सीजन के लिए तड़प रहे हैं, लेकिन ऑक्सीजन आएगी कहाँ से? जैसे कि ऑक्सीजन के साथ साथ हमें छाया भी मिलती है, हमें लकड़ी भी मिलती है, तो निर्जीव पेड़ नहीं है, जीव है और इसको हम जीव माने, इसका कत्ल ना करें। तो जिस तरह से पेड़ों को काट कर आज के जो कंक्रीट जंगल बनते जा रहे हैं, ये सबसे बड़ी आने वाले, मैं मैं समझता हूँ सौ पचास साल, डेढ़ सौ साल के बाद ये बहुत बड़े पानी का स्तर नीचे हो जाएगा। लेकिन पेड़ लगाएंगे तो हम पानी भी बचाएंगे और पर्यावरण।
पेड़ अपने फल नहीं खाते।
मधुमक्खी ये शहद नहीं खाती और इसी तरह प्रकृति है, कुदरत है। लेकिन कुदरत में हम सबसे बड़ी बात करें तो पेड़ों की बात करें तो पेड़ों को लगाने की जो ललक है वो कहीं ना कहीं आज के मैं मैं समझता हूँ महंगाई के ज़माने में ज़मींदोज़ होती जा रही है, क्योंकि अब ऐसे घरों में कहाँ पेड़ लगाएं, छोटे छोटे मकान रह गए हैं, बंटवारे हो गए हैं, पृथक परिवार हो गया है, ज़मींदारी नहीं है, किसानी है, परिवार बढ़ गया, आबादी बढ़ गई है, लेकिन पेड़ लगाएं तो कहाँ। लेकिन संस्कार सरकारी संस्थान है, आज यहाँ पर मुहिम की गई है और सरस्वती कॉलेज की तरफ से मुहिम है और गुरु नानक देव सेवा सोसाइटी की तरफ से है। तो आज एक सवाल बच्ची से, क्या हमें प्रण प्रण लेना चाहिए कि हम अपने जन्मदिन पर या अपनी शादी पर कम से कम एक पौधा लगाएं?
जी, पहले तो मैं कहूँगी कोई जन्मदिन या कोई ख़ास त्योहार इसके लिए ज़रूरी नहीं है, क्योंकि जो कुदरत हमें देती है, हम उसे उसके वापसी तो नहीं कर सकते, लेकिन अब हम अपने हिस्से की कोशिश ज़रूर कर सकते हैं। हम कल को अगर कुछ एपिडेमिक या पेडिमे क्या होता है, जो भी होता है <laughs> सॉरी सर, वो आ जाता है तो हम सरकार को ब्लेम करते हैं, हम इंडस्ट्रीज़ को ब्लेम करते हैं, लेकिन कहीं न कहीं हमारी भी ज़िम्मेदारी बनती है, हम अपने हिस्से की कोशिश क्यों नहीं करते, दूसरे को ब्लेम करने की जगह।
बिल्कुल सही बात है। तो आप तो इस मुहिम से जुड़े हैं इसलिए तो आपको पेड़ लगाते ही रहते हैं, लेकिन कम से कम जो पेड़ ना लगा पाए तो कम से कम दो बार जन्मदिन कितनी बार मनाएगा, जितनी बार मनाएगा एक एक पेड़ लगाएगा, तो मैं समझता हूँ कि जितनी उम्र होगी उसके साथ दो चार और भी जोड़ लीजिए तो कई सौ सौ नहीं होगा तो चालीस पचास साठ सत्तर के बीच में पेड़ तो लगा ही लेगा इंसान, अगर जन्मदिन पर वो लगाए अपने।
जी, मैं एक किसान परिवार से हूँ और हमारा ऐसा है कि जहाँ हम खेती करते हैं, आस-पास हम उसके पेड़ भी लगाते हैं। लेकिन यहाँ समाज में आके बिना किसी मतलब के पेड़ लगाना, सो आज ये सरस्वती के द्वारा करवाया गया है। आज हमें बिना किसी मतलब के, बिना अपनी ज़मीन के लगाकर बहुत अच्छा लग रहा है। सो मैं सबसे पहले सर का थैंक यू करूँगी हमें ऐसे ग्राउंड लेवल पर लाने के लिए और हम आगे भी कोशिश करेंगे ऐसा करने की।
कभी पेड़ को देखने के लिए आएंगे आप?
श्योर सर अगर हम हम लोगों ने सबने मिलके तीन जो पेड़ लगाए हैं उनको देखने के लिए ज़रूर आएंगे। जैसे हम बच्चों को पालते हैं, जैसे हम कोई डॉग भी लेके आते हैं तो उसकी भी केयर टेकर हम लोग ही होते हैं, तो इनकी भी केयर टेकर हमें ही बनना होगा, कोई और तो बनेगा नहीं सर।
बिल्कुल ठाना है कि हमने पेड़ लगाना है, उसकी परवरिश भी करनी है। क्या कहना चाहेंगे आप पेड़ लगाने को मुहिम को लेकर?
सर मैं तो यही कहना चाहती हूँ कि पेड़ लगाओ और अपने आप को भी बचाओ और इस भारत को भी बचाओ। और पेड़ बिल्कुल नहीं काटने चाहिए। ये देखने में तो सुंदर लगते ही हैं, लेकिन हमें बचाते भी हैं। ये हमारी जीवन में हमें स्वस्थ रहने का यही एक कारण है कि हम पेड़ लगाएं और अपने जीवन को बचाएं, क्योंकि पेड़ से ही।
पेड़ लगाए जीवन बचाएं, यही उद्देश्य आपका भी है जी, आपका भी।
बिल्कुल, बिल्कुल, क्योंकि हम देखिए पेड़ों से हमें बहुत कुछ मिलता है, जड़ी-बूटी, हवा हो या कुछ भी हो, हम एयर कंडीशनर एयर भी लेते हैं हम, तो वो भी इतना आनंदमय नहीं होता जो कुदरती हवा होती है, जो कि हमें पेड़ों से मिलती है। और मेरे अकॉर्डिंग हर एक को पेड़ लगाना चाहिए, कोई भी Special दिन हो या बर्थडे हो, उस पर लगाना चाहिए ताकि वो अपनी लाइफ तो सेव करे, ताकि वो आने वाली जो जनरेशन है उनके लिए भी कुछ दे।
पेड़ लगाओ मुहिम से जुड़ना चाहिए, तो समाज पेड़ लगाए मुहिम से कितना दिल से जुड़ रहा है?
बहुत ही दिल से। सबसे पहले तो मैं थैंकफुल हूँ अपने चेयरमैन सर की, विराट देवगन सर की, कि उन्होंने हमें ग्राउंड लेवल पे लेके आके यहाँ पे त्रिवेणी मुखी शुरू की है। और सेकेंडली सर ये चीज़ रहेगी कि जो आपने कही है ये चीज़ कि अपने बर्थडे या मैरिज ओकेशन पे, तो एक बहुत ही अच्छी चीज़ है। रिसेंटली मैंने अपने बर्थडे पे भी खुद प्लांटेशंस की हैं, मैंने टोटली सिक्स प्लांट्स लगाए हैं, तो मेरे को भी बड़ी खुशी हुई है। और ये चीज़ है सर कि अगर हम यहाँ पे पेड़ लगाते हैं तो हमारा जो एनवायरनमेंट तो हेल्थी रहेगा, हमें भी हेल्थ, हमारे भी हेल्थ इशू कम हो जाएंगे और हमारी आने वाली जनरेशन भी फिट रहेगी। Thank you.
चलिए, जब हम घर में अमरूद लगाते हैं या जामुन लगाते हैं या आम लगाते हैं, फल जल्दी आ जाते हैं, वो फल ज़्यादा नहीं मीठे लगते जब अपने लगाए हुए फल हम जैसे जामुन, अमरूद या आम खाएं?
अपने लगाए हुए पौधे के फल ज़्यादा मीठे लगते हैं दूसरों से हमेशा ही, पर ज़्यादातर आज लोग कई बार दूसरों के फल देख के कहते हैं उसके ज़्यादा मीठे हैं। पर हमें पेड़ ज़रूर लगाना चाहिए, क्योंकि जैसे कि हम अभी जानते हैं कि पोल्यूशन लेवल बढ़ रहा है, सभी को पता है कि इसका हल पेड़ लगा पेड़ लगाना ही है, पर कोई शुरुआत नहीं करता इसकी।
पेड़ लगाना चाहिए।
तो मैं थैंकफुल हमारे कॉलेज का कि हमने शुरू की मुहिम इन्वायरमेंट को बचाने की और पोल्यूशन को कम करने की।
ये त्रिवेणी आज शुरुआत हो गई है, तो अभी इसकी शुरुआत लंबी सौ कितने आपने विभाग में जाके ऐसे पेड़ लगाने हैं जी? टोटल कितने आपने रखा है तय?
तो अमृतसर में जो छः अलग अलग अदारे हैं, डिपार्टमेंट हैं, उन्होंने हमें परमिशन दे दी है। हमारा टारगेट है कि आने वाले दिनों में हम कम से कम सौ अलग अलग गवर्नमेंट या नॉन गवर्नमेंट जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, अदारे हैं, उनमें हम ये मुहिम लगाएं और ये प्लांटेशन त्रिवेणी की जो मुहिम है, त्रिवेणी हर एक संस्था के अंदर लगाएं और एनवायरनमेंट को साफ़ सुथरा रखें।
तो त्रिवेणी की ये मुहिम है, इस मुहिम के साथ LIVE BHARAT भी जुड़ा है, तो आप बने रहिए LIVE BHARAT पर।